हेलो चिल्डरन माई नेम इस यशी निगम फ्रॉम आशनासे इंग्लिस स्कूल एंड गोड शेपट एजिकेशन सेंटर तोड़े इन ओनलाइन क्लासे इस फॉर क्लास सेवें इंग्लिस मीडियम तोड़े वे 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 श्टैडी मैथ्स एंड इंपॉर्टन इंफॉर्मेशन बचों आप लोग की अनलाइन क्लास से श्टार्ट है बट आप लोग पास में बक्स और नोट्बुक नहीं है तो बचों आपके दोनों ही स्कूल मॉर्निग में खुले लगे हैं आशान हसे इंग्लेस स्कूल मॉर्निंग में 9 o'clock to 12 o'clock कुलता है आप वहाँ पर अपने पैरेंट्स के साथ में जाकर कि अपनी बुक्स और नोट बुक्स परचेस कर सकते हों के 5 Multiplication of Frractions We define the multiplication of fraction as follows Product of fraction equal to products of numerator of the fraction upon product of dip denominator of the fraction दस A upon B multiplied by C upon D equal to A multiplied by C upon B multiplied by D देखें यहां पर क्या होगा है numerator का multiply numerator से होना है और denominator का denominator से ओके Note to multiply mixed number we first convert them into improper fraction and the multiply Example एक देखें है find the products क्या है यह दिया हुआ है हमें 2 upon 9 multiplied by 3 upon 14 solution 2 upon 9 multiplied by 3 upon 14 आप देखें हो 2 multiplied by 3 upon 9 upon 14 यह क्या हो रहा है 3 की table से कट रहा है क्या से 3 बंजा 3 3 3 जा 9 ओके और यहां पर क्या हुआ 2 की table से 2 बंजा 2 and 2 7 जा 14 यहां पर कितना आया 3 बंजा 3 3 3 जा 9 और यहां पर क्या हो गया 2 बंजा 2 2 7 जा 14 तो आपने 1 का multiply 1 में होगा तो कितना आएगा 1 and 3 का multiply 7 में होगा तो कितना आया 27 1 upon 21 दिस इस अंसर ओके and next question 7 upon 7 upon 13 7 multiplied by 14 upon 34 and 8 upon 15 ओके आई देखते हैं इस पर multiply करऊ पहले 14 का 7 में, फिर जितना भी आया, उसका 8 में multiply किया, आंसर कितना आया, 392, upon 13 का multiply आपने 34 में किया, फिर जितना given हुआ, उसका multiply 15 में किया, कितना आया, 3315, okay, clear, अब यह क्या है, next question दिया हुआ है, बचों हम लोगों को mix fraction में दिया हुआ है, mix fraction को सबसे पहले हम लोग किसमे convert करेंगे, fraction form में means, mix fraction form लोग numerator upon denominator में convert करेंगे, उसके बाद में हम लोग ऐसा similarly, अपने last question की तरीके हम लोग मल्टिप्लाइट करेंगे, and answer होगा, okay, use of, we define, a upon b of c upon d, equal to a upon b multiplied by c upon d, equal to a multiplied by c upon d, equal to a multiplied by c upon b multiplied by d, okay?